नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री Hemant सोरेन बोले, नियोजन नीति पर बोला तो भागेगा विपक्ष। विधानसभा के बजट सत्र में बुधवार को नियोजन नीति पर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के वक्तव्य की मांग को लेकर भाजपा विधायकों ने जमकर हंगामा किया और वेल में जाकर नारेबाजी की। सदन में मौजूद मुख्यमंत्री Hemant सोरेन इस दौरान भाजपा विधायकों पर जमकर बरसे। उन्होंने कहा कि नियोजन नीति पर वह जवाब जरूर देंगे, लेकिन तब भाजपा वाले भाग खड़े होंगे। सत्र के दौरान मंगलवार को भाजपा विधायक के द्वारा कपड़े फाड़ने और उसकी वीडियोग्राफी करने वाले सदस्यों पर कार्रवाई की मांग भी Hemant सोरेन ने की है। बता दें, बुधवार को प्रश्नकाल के बाद मुख्यमंत्री सदन में पहुंचे तो भाजपा विधायकों ने ध्यान आकर्षण के दौरान हंगामा शुरू कर दिया। उन्नीस सौ बत्तीस का क्या हुआ नियोजन नीति साठ चालीस नए चलतो और सीएम के खिलाफ नारे भाजपा विधायकों ने लगाए। वहीं प्रश्नकाल के बाद विपक्ष के विधायकों ने नियोजन नीति पर मुख्यमंत्री से जवाब दाखिल की मांग स्पीकर से की है। स्पीकर ने कहा है कि कार्य मंत्रणा समिति की बैठक में जो निर्णय हुआ है उसके हिसाब से काम होगा। उसके बाद भाजपा के विधायक वेल में आकर नारेबाजी और हंगामा करने लगे। Ranchi में वज्रपात से होने वाले नुकसान को रोकेगा मौसम केंद्र। विश्व मौसम विज्ञान दिवस हर साल 23 मार्च को पृथ्वी के वायुमंडल की रक्षा में लोगों और उनके व्यवहार की भूमिका के महत्व को उजागर करने के लिए मनाया जाता है। डब्ल्यू एच ओ का लक्ष्य वर्ष 2030 तक एक ऐसी दुनिया बनाना है जहां सभी राष्ट्र चरम मौसम, जलवायु, पानी और अन्य पर्यावरणीय घटनाओं के सामाजिक आर्थिक परिणामों के प्रति अधिक तैयार हो। भारत मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी विश्व मौसम विज्ञान दिवस के अवसर पर समाज की सुरक्षा और भलाई के लिए मौसम, जलवायु और जल विज्ञान सेवाओं के योगदान को प्रदर्शित करने के लिए विभिन्न गतिविधियों का आयोजन करता है। पूर्वानुमान और संबंधित गतिविधियों के बारे में जनता तो शिक्षित करने के उद्देश्य से Jharkhand की राजधानी में स्थित मौसम केंद्र Ranchi 23 मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस मना रहा है। पुलिस कर्मियों के पैर से कुचलकर नवजात की मौत पर सीएम का एक्शन। Jharkhand के गिरिडीह में बुधवार को छापेमारी के लिए गए पुलिसकर्मियों के पैरों से कुचलकर नवजात शिशु की मौत हो गई है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने अब इस मामले में जांच के आदेश दिए हैं। घटना गिरिडीह में देवरी थाना क्षेत्र के कोसोंधी गांव में हुई है, जब पुलिसकर्मी एक गैर जमानती वारंट के मामले में दो लोगों को पकड़ने के लिए एक घर पर पहुंचे थे। इस घटना के बाद विपक्षी भाजपा ने वरिष्ठ अधिकारियों को निलंबित करने की मांग की है। वहीं गिरिडीह के पुलिस अधीक्षक अमित रेणु ने बताया है कि आरोप लगा है कि अदालत के दो गैर जमानती वारंट की तामील कराने जब पुलिस मौके पर पहुंची तो चार दिन के बच्चे की मौत हो गई है।
जेएसएससी ने जारी किया इकतीस सौ बीस पदों पर शिक्षक भर्ती। Jharkhand में इकतीस सौ बीस स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति होगी, जिसमें अट्ठाईस सौ पचपन नियमित और दो सौ पैंसठ बैकलॉग पदों पर बहाली होगी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने इसका विज्ञापन जारी कर दिया है। पाँच अप्रैल से चार मई तक इसके ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे। स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा से अट्ठाईस सौ पचपन नियमित भर्ती में से इक्कीस सौ सैंतीस पदों पर सीधी नियुक्ति होगी, जबकि सात सौ अठारह पदों पर सीमित परीक्षा होगी। बैकलॉग के दो सौ पैंसठ पदों में दो सौ चार पदों पर सीधी नियुक्ति और इकसठ पदों पर सीमित भर्ती होगी। अभ्यर्थी की न्यूनतम उम्र सीमा एक जनवरी 2023 से और अधिकतम उम्र सीमा एक अगस्त 2019 से जोड़ी जाएगी। Jharkhand में फिर बढ़ने लगी कोरोना संक्रमितों की संख्या। Jharkhand में पिछले चार दिनों से एक बार फिर कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़ने लगी है। लगभग डेढ़ से दो माह के बाद Jharkhand में कोरोना संक्रमितों की संख्या डबल डिजिट में पहुंच गया है। H three N two influenza virus के राज्य में बढ़ते खतरे के बीच एक बार फिर कोरोना संक्रमितों की संख्या ने स्वास्थ्य विभाग की चिंता बढ़ा दी है। वहीं दूसरी ओर यह भी सच्चाई है कि बारह वर्ष से अधिक उम्र वाले लोगों में इकहत्तर लाख उनासी हज़ार नौ सौ बारह लोगों ने कोरोना से बचाव के लिए बेहद जरूरी वैक्सीन का दूसरा डोज नहीं लिया। कोरोना काल के शुरुआती दिनों से लगातार सेवा देने वाले Ranchi के डॉक्टरों का कहना है कि कोरोना वायरस के खिलाफ एंटीबॉडी बनाने के लिए वैक्सीन की दोनों डोज लेना बेहद जरूरी है। Jharkhand की चार महिलाओं को सीएम Hemant ने किया सम्मानित। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन विधानसभा में अपने कक्ष में चार महिलाओं को सम्मानित किया है। बता दें कि सीएम ने जल जीवन मिशन, जल संरक्षण और स्वच्छता के क्षेत्र में विशिष्ट योगदान करने के लिए Ranchi जिला के कांके प्रखंड के पिथौरिया पंचायत की मुखिया मुन्नी देवी, कोडरमा जिले के मरकच्चो पंचायत समिति के सदस्य पार्वती देवी और कोडरमा जिले से मरकच्चो प्रखंड स्थित और कोचा पंचायत की वार्ड सदस्य पूजा देवी तथा कोडरमा जिले के डोमचांच प्रखंड के लक्ष्मीपुर पंचायत की पार्वती देवी को सम्मानित किया है। बता दें कि राज्य के मुख्यमंत्री ने उन्हें इस क्षेत्र में बेहतर काम करने के लिए सम्मानित किया है और सभी को बधाई दी। साथ ही उन्होंने इन चारों महिलाओं के द्वारा उनके क्षेत्र में किए जा रहे कामों की जानकारी ली और सराहना भी की। बता दें कि इस दौरान राज्य पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर भी मौजूद थे। रामनवमी को लेकर अलर्ट मोड पर Ranchi पुलिस, 1200 को नोटिस। राजधानी Ranchi में रामनवमी को लेकर जिला प्रशासन पूरी तरह अलर्ट मोड पर काम कर रही है। इसे लेकर एसएसपी किशोर कौशल ने Ranchi पुलिस को कई दिशा निर्देश दिए हैं ताकि जिले की शांति व्यवस्था बनी रहे।
साथ ही पुलिस की ओर से संवेदनशील इलाकों में शांति व्यवस्था बनाए रखने और पर्व को आपसी सौहार्द से मनाने की भी अपील की गई। शहर में शांति व्यवस्था को दुरुस्त रखने के लिए पुलिस की नज़र सोशल मीडिया पर भी बनी हुई है। बता दें, ऐसे में सुरक्षा व्यवस्था को ध्यान में रखते हुए पुलिस की ओर से जिले के करीब 1200 लोगों को नोटिस भेजा गया है। असामाजिक तत्वों पर प्रशासन ने नकेल कसते हुए धारा 107 के तहत एसएसपी के निर्देश पर इन लोगों को नोटिस भेजा गया है। Jharkhand सरकार पारदेशीय छात्रवृत्ति के लिए 15 मई तक करे आवेदन। शिक्षा के क्षेत्र में सरकार कई योजनाएं लागू करती है। कुछ ऐसी ही पहल के साथ साल 2021 में Jharkhand सरकार ने एक योजना शुरू किया था, जिसका नाम है मरांग गोमके जयपाल सिंह मुंडा पारदेशीय छात्रवृत्ति योजना। बता दें, इस योजना के तहत सरकार वैसे छात्र छात्राओं को शिक्षा प्रदान करती है जिनकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है। Jharkhand के रहने वाले ही इस योजना का लाभ ले सकते हैं। इसके लिए आपको आवेदन करना पड़ेगा। शैक्षणिक सत्र 2023-24 के लिए आवेदन जमा करने का अंतिम तारीख 15 मई 2023 है। Ranchi और देवघर से विशेष विमान सेवा की सुविधा शेड्यूल जारी। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने देश भर के हवाई अड्डा से ग्रीष्मकालीन विशेष विमान सेवा का शेड्यूल जारी कर दिया है। इसमें Ranchi बिरसा मुंडा हवाई अड्डा और देवघर हवाई अड्डा से भी 26 मार्च से 28 अक्टूबर तक विशेष उड़ान होगी। इंडिगो, एयर एशिया और गो फास्ट का विमान समय सारणी के अनुसार अलग अलग शहरों के लिए उड़ान भरेगा। सीएम Hemant का बीजेपी पर हमला, कपड़े फाड़ करना पड़ रहा राम भक्त सिद्ध। विधानसभा में बजट सत्र के दौरान बुधवार को पहली पाली में भाजपा विधायकों की ओर से नियोजन नीति पर मुख्यमंत्री के जवाब को लेकर फिर से हंगामा किया गया। इस पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा है कि मुंह में राम बगल में छुरी। उन्होंने कहा है कि आज देश की सर्वोच्च पंचायत लोकसभा ठप है, आदिवासी दलित अल्पसंख्यकों की आवाज़ नहीं उठ पा रही है। देश के इतिहास में यह पहला मौका है जब सत्ता पक्ष ने ही लोकसभा को हाईजैक कर लिया है। विपक्षी दल भाजपा भी यहाँ इसी को दोहरा रही है। इसके पास न तो कोई विषय है और न ही मुद्दा। मुख्यमंत्री ने कहा है कि मंगलवार को सदन में इनकी ओर से वीडियोग्राफी की गई, तमाशा किया गया, इस पर कार्रवाई होनी चाहिए। सदन की गरिमा को तार तार कर ड्रामेबाजी की जा रही है। अब कपड़े फाड़कर इन्हें सिद्ध करना पड़ रहा है कि ये राम भक्त हैं, ईश्वर व अल्लाह सबको देख रहे हैं। हजारीबाग में रामनवमी को लेकर तैयारी, 100 अस्थायी सीसीटीवी कैमरे। रामनवमी पर निकलने वाले जुलूस के मार्ग में स्थित शहर की सभी मकानों की छत पर बुधवार को ड्रोन से निरीक्षण किया गया। जुलूस में विधि व्यवस्था बनाए रखने के मद्देनजर प्रशासन की ओर से सभी सावधानियां बरती जा रही है। जुलूस के दौरान पत्थरबाजी नहीं हो, इसे लेकर जुलूस मार्ग के सभी मकानों का जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन द्वारा जांच की जा रही है। इसके अलावा जुलूस मार्ग और विभिन्न चौक चौराहों पर सीसीटीवी कैमरे लगाने के लिए स्थानों का चयन किया गया है।
बता दें, इंद्रपुरी से पेलावल, इंद्रपुरी से खीरगांवा शमशान घाट रोड, मालवीय मार्ग पर कैमरा लगाने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। एसपी मनोज रतन चौथे ने कहा है कि रामनवमी जुलूस पर निगरानी रखने के लिए जिला प्रशासन द्वारा 100 अस्थायी सीसीटीवी कैमरा लगाने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। पलामू के बेतला नेशनल पार्क में हिरण का शिकार करने के आरोप में तीन गिरफ्तार। बेतला नेशनल पार्क क्षेत्र में हिरण का शिकार करने के आरोप में तीन लोग गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है। वहीं चार भाग निकलने में सफल रहे। गिरफ्तार किए गए आरोपियों में बरवाडीह थाना क्षेत्र के कल्याणपुर गांव के राजेश्वर सिंह, अखरा गांव निवासी अमित भुइयां और पलामू जिला के तरहसी थाना क्षेत्र के सिलदिलिया गांव निवासी निरंजन सिंह के नाम शामिल हैं। गिरफ्तार आरोपियों के पास से हिरण की खाल व सिर बरामद भी किया गया। वहीं इस घटना में शामिल कल्याणपुर निवासी राजेश सिंह भागने में सफल रहे हैं। सिमडेगा में जंगली हाथियों का आतंक जारी। सिमडेगा में जंगली हाथियों का आतंक जारी है। बता दें कि जिले के बोलबा में जंगली हाथियों ने बुधवार को एक महिला को अपना शिकार बना दिया। बता दें कि प्रखंड के कुंदरू मुंडा छपलपानी में बुधवार को सुबह दस बजे जंगली हाथी ने एक महिला को कुचलकर मार डाला। महिला का नाम तरसीला बा बताया जा रहा है। पचपन वर्षीय तरसीला महुआ चुनने के लिए जंगल गई थी। इसी दौरान दो हाथियों ने महिला को कुचलकर मार डाला। देवघर dumka दौरे पर राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन 22 मार्च को देवघर पहुंचे, जहां उन्होंने बाबा भोलेनाथ की पूजा अर्चना की और उनका आशीर्वाद लिया। बाबा बैद्यनाथ धाम में तीर्थ पुरोहितों ने मंत्रोच्चारण के साथ पूरे विधान से उन्हें संकल्प कराया, जिसके बाद राज्यपाल ने द्वादश ज्योतिर्लिंग का अभिषेक किया। बाबा बैद्यनाथ धाम में पूजा अर्चना के बाद देवघर डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने महामहिम राज्यपाल को भेंट स्वरूप स्मृति चिन्ह और बाबा बैद्यनाथ का प्रसाद प्रदान किया। इस मौके पर Deoghar SP Subhash Chandra Jat, DDC doctor Tarachandra, Baba मंदिर प्रभारी दीपांकर चौधरी समेत अन्य कई उपस्थित रहे। नीलांबर पीताम्बर विश्वविद्यालय के पीएचडी प्रवेश परीक्षा में मोबाइल से नकल। नीलांबर पीताम्बर विश्वविद्यालय में बुधवार को पीएचडी की प्रवेश परीक्षा आयोजित कराई गई। परीक्षा के लिए गणेश लाल अग्रवाल कॉलेज को परीक्षा केंद्र बनाया गया था। छात्रों का आरोप है कि कुछ छात्र खुलेआम मोबाइल से नकल करते रहे और उन पर कोई कार्रवाई नहीं की गई। इस दौरान परीक्षार्थियों ने प्रिंसिपल रूम में भी जमकर बवाल काटा। इसके बाद प्राचार्य डॉक्टर आईजे खलखो ने एक परीक्षार्थी को निष्कासित कर दिया। साथ ही जीएलए कॉलेज परिसर में ही स्नातक सेमेस्टर छः की उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन कराने पहुंची एक पांकी की शिक्षिका को डिबार कराने की अनुशंसा भी की है।
मेडिकल प्रोटेक्शन बिल पर प्रवर समिति करेगी फैसला। राज्य में चिकित्सकों की मांग को देखते हुए मेडिकल प्रोटेक्शन बिल को तैयार कर लिया गया था, लेकिन विधायकों के विरोध को देखते हुए मामले को प्रवर समिति में भेज दिया गया है। इस प्रकार एक बार फिर मेडिकल प्रोटेक्शन बिल लटकता दिख रहा है। इसके पूर्व भी इस बिल को लेकर विधानसभा में अड़चनें आ चुकी है। सदन में मेडिकल प्रोटेक्शन एक्ट भी आया, लेकिन असहमतियों को देखते हुए मुख्यमंत्री के आग्रह पर स्पीकर ने प्रवर समिति को भेज दिया। इससे पहले मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि यह डॉक्टर और मरीज दोनों से संबंधित विधेयक हैं। दसवीं ग्यारहवीं की रजिस्ट्रेशन और परीक्षा शुल्क बढ़ाने का मामला। विधानसभा में बुधवार को गोमियो से आजसू के विधायक लंबोदर महतो ने Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के शुल्क वृद्धि का मामला उठाया। उन्होंने कहा है कि राज्य में नौवीं व ग्यारहवीं की परीक्षा शुल्क में लगभग डेढ़ गुना बढ़ोतरी कर दी गई है, जिस वजह से हजारों बच्चों ने अपना रजिस्ट्रेशन नहीं करा पाए। रजिस्ट्रेशन नहीं होने के कारण राज्य के लगभग दस हजार से अधिक बच्चे परीक्षा में शामिल होने से वंचित हो जाएंगे। उन्होंने सदन से मांग की है कि छात्रों के भविष्य हित में जैक को निर्देश जारी की जाए। Jharkhand वासियों की प्रति व्यक्ति आय छियासी हजार के पार, लेकिन किसानों की आय में गिरावट। विधायक प्रदीप यादव द्वारा पूछे गए एक सवाल का जवाब देते हुए वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने बताया कि Jharkhand वासियों की प्रति व्यक्ति आय छियासी हजार साठ रुपये प्रति माह है। विधायक प्रदीप यादव के सवाल पर वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा कि प्रति व्यक्ति आय को दो तरह से मापा जाता है, एक करेंट प्राइस के आधार पर और दूसरा कांस्टेंट प्राइस के आधार पर। करेंट प्राइस के अनुसार Jharkhand वासियों की प्रति व्यक्ति आय छियासी हजार साठ रुपये प्रति माह है। उन्होंने कहा है कि जीडीपी में कृषि का प्रतिशत घटा है। उन्होंने कहा है कि आज़ादी के समय उद्योग नहीं थे, इसलिए आय का एकमात्र साधन कृषि था। उस समय जीडीपी में पचास फीसदी से ज़्यादा कंट्रीब्यूशन कृषि का होता था, जो आज घटकर महज सत्रह प्रतिशत हो गया है। Jharkhand दौरे पर नितिन गडकरी, दस हजार करोड़ की सौगात। Jharkhand के लिए गुरुवार 23 मार्च का दिन काफ़ी अहम माना जा रहा है। केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन जयराम गडकरी Jharkhand के लिए सौगात की बारिश करने वाले हैं। बता दें, दस हजार करोड़ से अधिक योजनाओं का शिलान्यास और उद्घाटन केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी करेंगे। 23 मार्च को नितिन गडकरी दोपहर एक बजकर तीस मिनट पर Ranchi पहुंचने के बाद सीधे जमशेदपुर जाएंगे, जहां कार्यक्रम में शिरकत करेंगे। बता दें, शाम चार बजे Ranchi के पुराने विधानसभा के समीप आयोजित कार्यक्रम में लगभग सात हजार करोड़ की महत्वपूर्ण राष्ट्रीय सड़क योजना का शिलान्यास और उद्घाटन करेंगे। Hemant सरकार पर जमकर बरसे बाबूलाल। Jharkhand विधानसभा में बजट सत्र के दौरान सरकार द्वारा साठ चालीस न्याय चलतों को खारिज कर इसे सही बताए जाने पर राजनीति शुरू हो गई है। पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने Hemant सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि नियोजन नीति के मुद्दे पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के चेहरे पर लगी नकाब पूरी तरह से उतर गई। विधानसभा परिसर में मीडिया कर्मियों से बात करते हुए बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जो Jharkhand के हितैषी होने का जो दंभ भरते थे, वो पूरी तरह से साफ हो गया है। सरकार के इस निर्णय से Jharkhand की जनता पूरी तरह से जान चुकी है कि राज्य का हितैषी कौन है। बाबूलाल मरांडी ने पूर्ववर्ती रघुवर सरकार के द्वारा 2016 में बनाई गई नियोजन नीति की सराहना करते हुए कहा है कि अगले 10 वर्षों के लिए तृतीय और चतुर्थ वर्गों की नौकरी को स्थानीय लोगों के लिए रिजर्व कर दिया गया था, लेकिन हेमंत सोरेन की सरकार आते ही उसे खारिज कर दिया गया। धन्यवाद।